नमस्कार प्यारे साथियों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और इस वीडियो के अंतर्गत हम बात करने जा रहे हैं ssc gd physical के बारे में। आपको फिजिकल की तैयारी अभी से स्टार्ट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, आपके फिजिकल कब से स्टार्ट हो सकते हैं और आपको कितनी रेस लगानी होती है, सब कुछ यहाँ पे बताऊंगा। और किस तरीके से आपको अपनी स्ट्रेटजी अपनानी है ताकि आपको जब आपकी रेस हो तो आपको कोई दिक्कत ना हो। आप ये भी जानते होंगे जो आपका फिजिकल होने वाला है वो आपका गर्मियों के दिनों में होने वाला है और वहाँ पर आपको दिक्कत का सामना करना पड़ेगा, इसलिए पहले से ही आपको उसके लिए प्रिपेयर हो जाना है, अच्छे से अपनी तैयारी को कर लेना है। किस तरीके से आसानी से आप अपनी तैयारी कर सकते हैं उसके रिगार्डिंग यहाँ पे हमने बहुत सारे पॉइंटों को कलेक्ट किया हुआ है, उन्हीं के बारे में हम बात करेंगे और अपना भी एडिशनल आपको बताएंगे कि आप क्या-क्या और कर सकते हैं। ये सब कुछ हम यहाँ इस वीडियो में जा रहे हैं बताने के लिए। आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, वीडियो को लाइक करना। ओके, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, इसमें जो आपको पता होगा, जब आपने ssc gd का पेपर दिया तो आपको ये पता होगा कि आपकी जो पाँच किलोमीटर की रेस होती है आपकी, वो आपकी आपको चौबीस मिनट में कंप्लीट करनी होती है। चौबीस मिनट में आपको कंप्लीट करनी होती है। और मैं यहाँ पे बताता चलूँ अपने एक्सपीरियंस के बेस पर कि यहाँ पर जो आपकी रेस होती है वो रोड पे कराई जाती है, रोड पे कराई जाती है। यहाँ आपको कोई भी फील्ड नहीं मिलता है। ओके, ये चीज़ आप याद रख लीजिए। आपको रोड पे रेस करनी है तो आपको यहाँ पर जो आपके शूज़ हैं उनका आपको यूज़ करना है। अगर आप नहीं करेंगे तो आपके पैरों में दिक्कत हो सकती है, इसलिए आप पहले से ही तैयार रहें। शूज़ जो आपके हैं, यानी जो आपके जूते हैं, उनको ही पहन कर अभी से आप अपनी तैयारी को रखें, क्योंकि वहाँ पर आपको मैदान मिलने वाला नहीं है जिससे कि आप नंगे पैरों रेस लगाएं। ये चीज़ आप पहले ही नोट डाउन कर लीजिए, आपको शूज़ पहनकर ही आपको लगानी है। और कौन से शूज़ ले सकते हैं वो इस वीडियो के अंतर्गत आपको बताने जा ही रहा हूँ मैं। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में आप देख रहे होंगे कि अगर आप आज से स्टार्ट कर रहे हैं तो काफ़ी, तो भी आपके पास काफ़ी समय है। अगर आप अभी से स्टार्ट कर रहे हैं तो आपके पास एक पर्याप्त समय मिलेगा आपको, आपके फिजिकल होंगे तब तक कितना वो समय हो सकता है वो मैं आपको बताऊंगा। अगर आप आज से स्टार्ट कर रहे हैं तो आज से ही करिए। देखिए, उन लोगों के बारे में मैंने यहाँ नहीं कह रहा हूँ जो बहुत से लोगों में इतनी कैपेसिटी होती है जो अपना टेन डेज़ के अंदर अपनी तैयारी कर लेते हैं और पूरी अपनी रेस को कंप्लीट कर लेते हैं और वहाँ पे जाकर के वो लगा भी आते हैं रेस। उनके बारे में यहाँ बात मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ उन लोगों के बारे में जिनको प्रॉब्लम होती है अपना फिजिकल करने में। ओके, तो उनके बारे में बात कर रहा हूँ मैं। तो चलिए अगला पॉइंट देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर अगले पॉइंट में आपको दिख रहा होगा यहाँ पे थोड़ा छोटा और कर लेते हैं ताकि कंप्लीट ये आ जाए। देखिए अब यहाँ पे देख सकते हैं जो आपका अगला पॉइंट है, अगले पॉइंट में आपको देखने के लिए मिलेगा कि सबसे <clears throat> आपको क्या करना है, पहले आप मॉर्निंग में, ये गलत लिखा हुआ, ठीक है, आप मॉर्निंग में क्या करना है, आपको मॉर्निंग में रनिंग करने का ट्राई करें। क्योंकि क्यों अब मॉर्निंग में क्यों ट्राई करोगे आप, मॉर्निंग में क्यों रेस लगाओगे? क्योंकि देखो शुरू शुरू में आपको उस एनवायरनमेंट से जो आपका मौसम होता है उससे आप हैबिचुअल नहीं होते हैं, तो आपको शुरू शुरू में आपको मॉर्निंग में ट्राई करना है। करें, गर्मी बढ़ी रही है, ठीक है, गर्मी तो अब बढ़ी रही है, आप जानते ही हैं, धीरे धीरे वह भी सुबह टाइम रनिंग कराना पड़ेगा, वहाँ पर भी जो आपको रनिंग होगी वो सुबह के टाइम ही कराई जाएगी। तो आपको सुबह मॉर्निंग में अपनी रेस को करना है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो शूज़ के बारे में आपको पॉइंट ये नोट डाउन किया गया है। रनिंग के लिए आप सेगा के शूज़ ले सकते हैं। देखिए <clears throat> आपके जो पैसे में, कम पैसे में आपको मतलब ये शूज़ मिल जाएंगे, क्वालिटी अच्छी होती है इनकी, ठीक है। और इन्हें असली शूज़ ही लेना आप, क्वालिटी अच्छी होती है इनकी, आप आपके रेस के लिए बहुत अच्छे होते हैं। तो आप इन्हें एक जो आपके जो क्वालिटी अच्छी हो, आपके जो ओरिजिनल हो, उन्हीं को लेना आप। अब यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट पॉइंट, रनिंग के जो रनिंग के लिए आपको अच्छे से वार्म अप कर लेना है। पहले आपको क्या करना है, रनिंग के लिए अच्छे से वार्म अप कर लेना है। क्या कर लेना, अच्छे से आपको जब आप रनिंग करने जा रहे हो तो आपको अच्छे से वार्म अप करना है। वार्म अप का मतलब अपने शरीर को थोड़ा हीट, मतलब अपने शरीर में जैसे हीट आ जाए तो उसके लिए हम वार्म अप करते हैं। वार्म अप का मतलब होता है कि अपना शरीर थोड़ा गर्म हो जाना चाहिए, जिससे कि जब हम रेस चालू करें तो उसमें हमें आसानी हो। खासकर पेट वाली एक्सरसाइज को ज़मीन पे लेटकर, ज़मीन पर लेटकर आपको करना है, ठीक है। ज़मीन में लेटकर या ज़मीन पर लेटकर आपको अपने हाथों को, अपने जो हाथ होते हैं उनको <clears throat> टच करना है। यानी आप जानते होंगे जब आप धरती पे लेट के अपने, मान लीजिए अपने पैरों, जो हाथ होते हैं उनको पैरों से लगाते हैं, वो वाली एक्सरसाइज होती है, जो क्या वो पेट की एक्सरसाइज जितनी भी होती है आपकी, वो आपको करनी है। ये एक्सरसाइज करने से आपको रनिंग में काफ़ी हेल्प मिलेगी, ठीक है। क्या मिलेगी आपको? काफ़ी रनिंग में हेल्प मिलेगी आप अगर ये एक्सरसाइज करते हैं तो। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे तो देखिए, आप स्टार्टिंग में एक किलोमीटर के आसपास आप रनिंग करें, एक किलोमीटर लगभग करें रनिंग, अपने स्टेमिना के अनुसार ही इसे आप बढ़ा सकते हैं। आप चाहें तो इसे अपने स्टेमिना के अनुसार क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। आपको समय लगा कर नहीं भागना है। शुरू शुरू में आपको क्या करना है, 20 से 25 दिन आप ऐसा करिए, आपको रनिंग करनी है बट आपको टाइम नहीं लगाना है। ये चीज़ आप याद रखना, क्योंकि आप टाइम लगाओगे फिर आपको ये लगेगा अभी हमसे लगी नहीं रही है तो हमसे लगेगी ही नहीं, इसलिए आप होपलेस भी हो सकते हैं, इसलिए आपको टाइम नहीं लगाना लगाने की सलाह दी जा रही है। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, कुछ दिन एक किलोमीटर, फिर धीरे धीरे दो किलोमीटर करिए, तीन किलोमीटर करिए, चार किलोमीटर करिए, बढ़ाइए अपनी रेस को। और <clears throat> ठीक है, तो आप लेकिन कम से कम शुरू करने से पंद्रह दिन तक आपको समय नहीं लगाना। वैसे बताया आपको पंद्रह दिन तक क्या नहीं करना है, समय नहीं लगाना है, समय को काउंट नहीं करना है, ना हमें घड़ी लेके जाना, कुछ लेके जाना, मतलब हमें समय लगाना ही नहीं है कि हमारा कितना समय लगा कितना नहीं लगा, हमें मतलब नहीं है उस चीज़ से। एक बार रेस लगाना ही हमारा उद्देश्य रहना चाहिए, ठीक है। अब आप धीरे धीरे पहले शुरू में रनिंग करें, उसके बाद आप दूर तक जाएं, रनिंग करते हुए जाएंगे। आपको जैसे हमने बता दिया पहले आपको रोड पे ही रेस लगानी पड़ेगी। पाँच से छः किलोमीटर तक की आप रेस लगाइए, अपना स्टेमिना अच्छा करिए, बढ़ा लीजिए उसे, ठीक है। फिर आपको पाँच किलोमीटर की रेस कम लगने लगेगी अगर आप छः किलोमीटर रेस लगाते हैं, ठीक है। और वहाँ पर आप जाकर के पाँच किलोमीटर लगाएंगे तो आपको वहाँ पर बहुत कम रेस लगेगी, मतलब ये लगेगा हमने हाल ही लगा दी रेस। तो इस तरीके से आप पहले पाँच छः किलोमीटर तक आप ले जाना, उसे छः किलोमीटर मारते रहना। उसके बाद अगर जब पाँच किलोमीटर लगाओगे तो आपको बहुत अंतर, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि लास्ट का जो समय होता है ना, रेस लगाते वक्त लास्ट का जो समय होता है, मैं यहाँ पे बात करूँ अगर अगर आपने 4.5 किलोमीटर रेस लगा ली है, उसके बाद जो 500 मीटर का जो होता है आपका, उसमें आपको सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है लास्ट वाले में। तो इसलिए पहले से ही आप छः किलोमीटर की रेस समथिंग लगाएं, आप मतलब हौले हौले बढ़ाएं, ये तो पहले ही बता दिया। तो छः किलोमीटर तक जाएं, उसके बाद आप जब पाँच किलोमीटर लगा के आएंगे तो आप बहुत अच्छे से लगा पाएंगे उस चीज़ को। आगे देखिए, बीस दिन खराब आपको खुद आसान लगेगी, मतलब क्या है, बीस दिन आप कर लेंगे तो आपको फिर ये आसान लगने लगी। इसके जो <clears throat> आप टाइमिंग लगाएं स्टार्ट कर सकते हैं, बीस दिनों के बाद आप लगो, बीस इक्कीस दिन बाद मतलब आप टाइमिंग स्टार्ट कर दीजिए इसकी। एक वीक में एक दिन आप रेस्ट भी ले सकते हैं, ठीक है। हम दिन वार्म अप आप कर सकते हैं और उस दिन आप वार्म अप कर लीजिए, आप अपने शरीर को गर्म करिए और आराम से टहल लीजिए। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप हर दिन रेस लगाएंगे, एक दिन आप गैप भी मार सकते हैं। इसके बाद अभी देखिए, अभी आपके पास समथिंग आपको एटी डेज हैं आपके पास, ये कि पिछले के बेस पर आपसे ये बात कही जा रही है। तो अभी आपके पास अस्सी दिन हैं, तो अस्सी दिन है, लगभग दो महीने बीस दिन है आपके पास, तो आपके पास काफ़ी पर्याप्त समय है, आप अच्छे से अपनी तैयारी करिए।
ठीक है। और आपकी रेस आराम से हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं होगी। खाने में आप सुबह चना ले सकते हैं, सोयाबीन ले सकते हैं, ठीक है, <clears throat> ये चीज़ आप ले सकते हैं। इसके बाद जिसका चेस्ट में अगर कोई कमी है, चेस्ट में मान लो उसका कम फूल रहा है या दिक्कत हो रही है, तो देखिए यहाँ पर ये देखा गया है कि आप चेस्ट में जो चेस्ट में आपको वहाँ पर इतना दिक्कत नहीं सामना करना पड़ेगा। अगर यहाँ पे जब आप पुशअप लगाइए, ठीक है, पुशअप लगा लगाइए रोज़, अगर चेस्ट में कमी है तो, मतलब कमी का मतलब ये कहने का मतलब फूलता नहीं है या कुछ भी एक्सपेंड नहीं होता है या वो कम है चेस्ट, तो जीडी में चेस्ट में कोई बार नहीं होता, बहुत ही कम बार होते हैं, क्योंकि वहाँ पे तीन तीन चार चार बार आपको मौके दिए जाते हैं आपको चेस्ट फुलाकर आपको अपना पूरा करने के लिए, वहाँ आप फुला के आप दिखा सकते हैं। बाकी कोई शक होगा तो कमेंट करेंगे, अगर आपको कोई अभी भी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करिए, आपको उसका आंसर दिया जाएगा। ओके, तो इस वीडियो के अंतर्गत हमने ट्राई करा, इसमें काफ़ी वर्ड्स मिस मतलब मिस्टेक हो रखी है वो, ओके, तो वो कोई नहीं, हमने आपको बता दिया बोल के, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो आप इस तरीके से अपनी तैयारी करिए और सभी को बेस्ट ऑफ लक आपके फिजिकल के लिए, अच्छे से तैयारी करते रहिए। और जो भी इन्फॉर्मेशन होती है वो मैं आपको पोस्ट कर ही देता हूँ, आपका कम्युनिटी टैब में आपको मिल जाती है, या ना टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे मिल जाएगी। ओके, तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है, अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपसे विदा लेंगे। Thank you.